क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स में विद्युत चुंबकीय प्रेरण यूनिट के अंदर एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, बताइए कि लेन्ज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुकूल है। पिछले वीडियो में हमने लेन्ज के नियम के बारे में पढ़ा था कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण में किसी भी परिपथ में प्रेरित धारा की दिशा इस प्रकार होती है कि वह उस कारण का विरोध कर सके जिसके कारण वह स्वयं उत्पन्न हुई है। मतलब हम जानते हैं कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण में क्या होता है कि जब हम चुंबक को कुंडली के पास लाते हैं तो कुंडली से बद्ध फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है और उसमें प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। और ये प्रेरित धारा पास में लाने का विरोध करती है तो कुंडली का वह तल क्या बन जाता है, उत्तरी ध्रुव बन जाता है। तो अब सवाल यह है कि क्या ये लेन्ज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुकूल है? तो बिल्कुल हम इसी गतिविधि के माध्यम से इसको स्पष्ट करेंगे और यही आपको एग्जाम में लिखना भी है कि जब हम क्या करते हैं कि चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कुंडली के पास लाते हैं तो नॉर्मली हमारी यह कुंडली रहेगी और ये चुंबक का जो उत्तरी ध्रुव है नॉर्थ पोल एन, इसको देखिए तीर का निशान, हम इसको किधर ला रहे हैं, कुंडली के पास ला रहे हैं। तो क्या होगा कि जब हम चुंबक के एन ध्रुव को मतलब नॉर्थ पोल को कुंडली के पास लाएंगे तो कुंडली का वो वाला फलक है ना, जैसे एक सिक्के के दो फलक होते हैं वैसे कुंडली के भी कितने फलक होंगे, दो फलक होंगे। तो कुंडली का वो वाला फलक जो चुंबक की तरफ होता है वो लेन्ज के नियम से कौन से ध्रुव की तरह काम करने लगेगा, एन ध्रुव की तरह काम करने लगेगा, है ना, क्योंकि उसको तो आ, पास में लाने का विरोध करना है तो फिर क्या होगा, वो एन ध्रुव की तरफ काम करने लगेगा। ये किसके नियम से होगा, लेन्ज के नियम से। तो अगर ये एन ध्रुव की तरफ काम करेगा तो अब क्या होगा, चुंबक और कुंडली के बीच क्या होगा, प्रतिकर्षण बल लगने लगेगा। क्यों लगने लगेगा, क्योंकि ये भी एन ध्रुव बन गया और ये भी एन ध्रुव बन गया। तो जब ये एन ध्रुव की भांति काम करने लगेगा और ये ऑलरेडी एन ध्रुव है तो इनके बीच में क्या होगा, प्रतिकर्षण बल कार्य करने लगेगा। अब क्या होगा कि आपको तो क्या करना है, चुंबक को क्या करना है, कुंडली के पास लाना है। तो आप क्या करेंगे, इस प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करेंगे और यही यांत्रिक कार्य जो आप पास में लाने में करेंगे, यही यांत्रिक कार्य क्या होगा, विद्युत ऊर्जा अर्थात इस कुंडली में प्रेरित धारा या विद्युत धारा के रूप में प्राप्त होने लगेगा। तो ये हो गई एक बात कि हमने जो यांत्रिक कार्य किया वो विद्युत धारा के रूप में बदल गया। अब आप यहां देखिए दूसरी बात करते हैं। बिल्कुल अब अब आपको जब एग्जाम में लिखना पड़े तो केवल इसी इन्हीं बातों को फिर से दोबारा लिखने की जरूरत है। बस इस बार हम क्या करेंगे कि कुंडली का जो एन ध्रुव, जो चुंबक का एन ध्रुव है उसको कुंडली के पास में लाने के बजाय इस बार आप एन ध्रुव को दूर ले जाएगा लाइक दिस, इस तरीके से, तो वो कुंडली से दूर जाएगा। तो अब हम क्या कर रहे हैं, देखिए आप, जो हमारी सेकंड बात है वो ये है कि जब चुंबक के एन ध्रुव को हम कुंडली से क्या करते हैं, दूर ले जाते हैं, तो अब क्या होगा, लेन्ज के नियम से कुंडली का ये वाला फलक क्या करेगा, है ना, इसमें प्रेरित धारा आएगी और वो उस कारण का विरोध करेगी जिस कारण स्वयं उत्पन्न हुई, तो ये दूर ले जाने का विरोध करेगी। तो कुंडली का ये वाला जो फलक है जो इस चुंबक के पास में होता है, ये फलक क्या होगा, अब ये एस ध्रुव की तरह काम करने लगेगा। तो ऐसे में क्या होगा, चुंबक और कुंडली के बीच क्या लगने लगेगा, आकर्षण बल लगने लगेगा। तो फिर क्या होगा, अब आप तो क्या कर रहे हैं कि चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कुंडली से दूर ले जा रहे हैं, तो अब क्या होगा, आपको इस आकर्षण बल के विरुद्ध क्या करना पड़ेगा, कार्य करना पड़ेगा। और ये जो आप ले जाने में आकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करेंगे, यही विद्युत ऊर्जा अर्थात विद्युत धारा अर्थात प्रेरित धारा के रूप में प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब ये प्रेरित धारा जो है यहां पर क्या है, यहां इस प्रेरित धारा की दिशा क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, वामावर्त है, और यहाँ ये क्लॉकवाइज है, दक्षिणावर्त है। और ये धारा की दिशा इस प्रकार से होती है कि ये, ये एन ध्रुव बन जाता है, ये एस ध्रुव बन जाता है। खैर, हम जो बात कर रहे हैं ऊर्जा संरक्षण के नियम के नियम में, हमने समझ लिया कि किस तरह से अनुकूल है कि जब आप एन ध्रुव को पास में लाते हैं तो ये भी चूंकि एन ध्रुव बन जाता है तो प्रतिकर्षण होता है, और आप पास में लाते हैं तो प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध कार्य होता है, और जो किया गया कार्य वही जो आप यांत्रिक कार्य कर रहे हैं वही विद्युत ऊर्जा अर्थात विद्युत धारा अर्थात प्रेरित धारा के रूप में बदल जाएगा। और जब आप एन ध्रुव को दूर ले जाते हैं तो फिर क्या होगा, ये वाला तल एस बन गया कुंडली का, तो ये क्या करेगा, उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा, और आपको अगर दूर ले जाना है तो क्या करना पड़ेगा, आकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, और यही यांत्रिक कार्य विद्युत ऊर्जा अर्थात विद्युत धारा अर्थात प्रेरित धारा के रूप में बदल जाएगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो हमारे द्वारा किया गया यांत्रिक कार्य है वो प्रेरित धारा के रूप में यहाँ परिवर्तित हो रहा है, और लेन्ज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम के क्या है, अनुकूल है, क्योंकि प्रेरित धारा की दिशा इस प्रकार बन रही है कि वो उस कारण का विरोध कर रही है जिसके कारण वो स्वयं उत्पन्न हो रही है, और ये ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुकूल परिणाम प्राप्त हो रहे हैं। धन्यवाद।